नमस्कार, SPN9NEWS आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। देश की 18वीं लोकसभा के आम चुनाव चल रहे हैं, जहां दो चरणों का मतदान पूरा हो चुका है। ऐसे में अब तीसरे चरण के मतदान पर हर किसी की नजर है। जिस तरीके से 7 मई को कई राज्यों की कई सीटों पर वोटिंग होनी है, जिसमें उत्तर प्रदेश की 13 सीटों पर मतदान होगा तो बिहार की 5 सीटों पर वोटिंग होगी। बिहार पर बात आ चली है तो बताते चलें कि दो चरणों में अब तक बिहार की 9 सीटों पर वोटिंग की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और उन 9 सीटों में पूर्णिया संसदीय क्षेत्र भी शामिल था, जिसे पप्पू यादव ने सूबे की सबसे हॉट सीट बना दिया। जिस तरीके से पप्पू यादव का पूरा एक प्रकार से अड़ियल अगर रुख कहे तो शायद गलत ना होगा, जो रखा उन्होंने पूर्णिया को लेकर और कुछ वैसा ही रुख तेजस्वी और लालू यादव ने भी रखा और दोनों के बीच जो तकरार चली उसने पूर्णिया को देश भर में यहां चर्चित सीट बना दिया। लेकिन एक और सीट ऐसी है बिहार में जो अब चर्चा का केंद्र बन गई है और वो है सीवान संसदीय क्षेत्र, जहां से आरजेडी नेतृत्व वाला इंडिया गठबंधन है तो दूसरी ओर एनडीए गठबंधन। लेकिन मैदान में कूद पड़ी है हीना शहाब। सूबे से पूर्व सांसद रहे सैयद शहाबुद्दीन की पत्नी हीना शहाब, और वो भी निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरी है और मुख्य तौर पर वो लालू प्रसाद यादव के खिलाफ मोर्चा खोलती नजर आ रही है। लगातार उन पर यहां हमले, जुबानी हमले करती नजर आ रही है और तीखा प्रहार करते हुए साफ तौर पर कह रही है कि लालू यादव ने हमारे साथ नाइंसाफी की है। बता दें कि उनके पति सैयद शहाबुद्दीन अपने राजनीतिक करियर में 3 से 4 बार सांसद रहे हैं, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष रहे हैं और आरजेडी के बड़े नेता रहे। लेकिन जैसे ही यहां कई मामले उन पर चले, मुकदमे हुए और फिर जेल गए, उसके बाद ही तुरंत आरजेडी ने उनकी पत्नी हीना शहाब को दरकिनार करना शुरू कर दिया। 2009 के आम चुनाव में सीवान से चुनाव लड़ा था हीना शहाब ने, राजद के टिकट पर हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद 2014 में भी लड़ा, वहां भी हार का सामना करना पड़ा और फिर यहां अब एक बार 24 में जाकर के लालू यादव ने आखिरकार उन्हें पूरी तरीके से टिकट ना देकर दरकिनार कर दिया। ऐसे में अब हीना शहाब ने खुलकर मोर्चा खोल दिया है लालू परिवार के खिलाफ, आरजेडी के खिलाफ, और यहां निर्दलीय चुनावी मैदान में उतर गई हैं। ऐसे में तमाम सवाल हैं बिहार के सियासी संग्राम पर और न्यूज रूम में मेरी मौजूदगी है, साथ में कई साथी हैं, उनसे जानेंगे उन तमाम सवालों के जवाब। सबसे पहले प्रांशी हमारे साथ हैं। प्रांशी, बिहार की कई सीटें चर्चाओं का विषय लगातार बन रही है, पूर्णिया पर लगातार चर्चा हमारी रही, यहाँ जमुई हाजीपुर पर रही, अब सीवान में जिस तरीके से हीना शहाब ने निर्दलीय ताल ठोकी है और जनता का अच्छा खासा समर्थन उन्हें मिलता नजर आ रहा है, क्या लगता है पप्पू यादव ने जिस तरीके से पूर्णिया में खेल बिगाड़ा या मतलब बिगाड़ते नजर आ रहे हैं, क्या हीना शहाब भी निर्दलीय उतरकर अब सीवान में राजद का खेल बिगाड़ चुकी है?
देखिए, ये बात तो बिल्कुल सही है जिस तरह से अक्षय हीना शाहब ने खुलासे किए, उनका साफ तौर पर कहना रहा कि पूरी तरीके से राजद की तरफ से उन्हें इग्नोर कर दिया गया। जब उनके पिता, जब उनके जो पति इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए, इसके बाद वह चुनाव लड़ती हैं तो उन्हें टिकट तो दिया जाता है राजद की तरफ से, लेकिन उन्हें इग्नोर किया जाता है, यानी कि वो सपोर्ट, वो समर्थन उन्हें नहीं मिलता है जो शहाबुद्दीन को एक वक्त मिला था। और ऐसे में हीना शाहब उन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए अब निर्दलीय चुनाव लड़कर एक बड़ी चुनौती तो दे चुकी हैं। और जैसा कि आपने कहा कि सीवान क्षेत्र में क्या वाकई में राजद की मुश्किलें बढ़ चुकी हैं? बिल्कुल बढ़ चुकी हैं। निर्दलीय चुनाव लड़ने वाले पप्पू यादव एक तरीके से गले की फांस बन गए इंडिया अलायंस के लिए ही। जिस इंडिया अलायंस का वह हिस्सा है, वही अलायंस में देखा जाए तो कहीं ना कहीं पप्पू यादव के लिए सुर लोगों के बदल गए। जैसे कि तेजस्वी यादव जो टिकट यहाँ पर दे देते हैं, लालू यादव भी बीमा भारती को टिकट देते हैं, बल्कि यहाँ पर पप्पू यादव को उम्मीदें थी कि कहीं ना कहीं इस सीट से उन्हें टिकट मिलेगा। कांग्रेस यहाँ पर एक तरीके से कुछ सीटों को अपनी तरफ लाना चाहती थी, लेकिन राजद ने जो खेल खेला वो यही रहा कि कांग्रेस के साथ विचार विमर्श किए बिना ही अपने प्रत्याशियों को टिकट बांटना शुरू कर दिया। लेकिन ऐसे में देखा गया कि पप्पू यादव ने पूरी तरीके से खेल को बिगाड़ दिया। इस सीट से कई बार वह चुनाव में जीत हासिल किए, सांसद बने और अब निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए नजर आए। तो पूरी तरीके से देखा जाए वाकई में यहाँ पर अभी फिलहाल हीना शाहब जो मैदान में है वह पूरी तरीके से खेल बिगाड़ने की कोशिश में है और वह जीत का दावा कर रही है। यहाँ पर पप्पू यादव का समर्थन भी उन्हें मिल रहा है। वह कहते हैं कि हीना शाहब के समर्थन में हूं। और दूसरी ही तरफ पप्पू यादव दिल्ली भी पहुंचेंगे, रायबरेली भी पहुंचेंगे कांग्रेस के लिए, आ, क्योंकि वहां पर भी देखा जाए जल्द चुनाव होंगे। और ऐसे में यहाँ पर चंद्रशेखर आजाद भी जल्द से जल्द बिहार का दौरा कर सकते हैं, ये बात कही जा रही है। तो हिना शहाब को कुल मिलाकर यहाँ पर आ, समर्थन पर समर्थन मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि वोट बैंक जो है सीवान का, वो वोट बैंक भी कहीं ना कहीं उनकी तरफ जाता हुआ इस बार नजर आ रहा है।
वोट बैंक सीवान का उनके साथ जाता नजर आ रहा है, लेकिन जो क्षेत्रीय नेता है वो इस बार लालू परिवार राजद के खिलाफ मोर्चा खोलते नजर आ रहा है। अबरार से जानेंगे, अबरार, पप्पू यादव का जो रुख देखने को मिला, क्षेत्र के बड़े नेता हैं, राजद के खिलाफ खुलकर मोर्चा खोला, अब जाकर की हीना शाहब, उन्हें लेकर ये बात कही जा रही है कि यहाँ उनके साथ एक भावनात्मक जुड़ाव जनता का अब जड़े यहाँ पर जुड़ेगा साथ में, जिस तरीके से पति का निधन हुआ, ऐसे में जीत की संभावना उनकी ज्यादा लग रही है। क्या वाकई में जीत का दम जो भर रही है हीना शाहब, वाकई में यहाँ दम है उसमें?
देखिए, सिवान सीट को लेकर के इस वक्त जो ग्राउंड ज़ीरो से तमाम खबरें आ रही है और जिस तरीके से वहाँ पर जनता का रिएक्शन है, वो यही है कि बीते पंद्रह सालों में जो सांसद वहाँ के हैं उन्होंने कोई काम नहीं किया और वो इस बात को जो है खुले तौर पर गिनवाते भी हैं कि शहाबुद्दीन के ज़माने में जिस तरीके से जो है उस पूरे जो लोकसभा क्षेत्र में काम हुआ था वो अब देखने को नहीं मिल रहा है। और इसमें मात्र जो है मुस्लिम समाज की बात करें या फिर जो है दूसरे समाज की बात करें, तमाम जो है इस समय कहीं ना कहीं हीना शहाब के साथ नजर आ रहे हैं। खास करके जो राजपूत समाज है वो भी हीना शहाब के साथ नजर आ रहा है और उन तमाम कामों को गिनवा रहा है जो सीवान को एक पहचान मिली थी और सीवान में जो तमाम काम किए गए थे उन तमाम कामों को लेकर के, और जनता इस बात को कह रही है सीधे तौर पर कि न तो वो आरजेडी के प्रत्याशी के साथ जाएंगे, ना ही वो एनडीए के प्रत्याशी के साथ जाएंगे, वो निर्दलीय के साथ जाएंगे और उनको अपने क्षेत्र का विकास करवाना है, क्योंकि अगर वो जो है जो एक बड़े चेहरे पर, केंद्र के बड़े चेहरे पर या फिर लालू प्रसाद यादव के नाम पर ना जो है वोट करते हैं या तेजस्वी के नाम पर वोट करते हैं, तो तेजस्वी जाकर उनके क्षेत्र का विकास नहीं करने वाले हैं। और इन बातों को वहाँ की जनता जो है, जो तमाम जो लोग वहाँ पर जो सूत्र हैं वो जो बात कर रहे हैं, उनके नज़रिए से अगर देखा जाए तो जनता एक तरफा सोच रही है और जनता ये सोच रही है कि आखिरकार उनके सीवान का जो विकास बीते पंद्रह वर्षों से रुका हुआ था वो अब किस तरीके से आगे बढ़ेगा, उस पर सोचने की और विचार करने की ज़रूरत है। और उसी को नज़र में रखकर, जहन में रख कर के वो इस बार जो है अपने मतों का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। और उसमें सभी समाज के लोग हैं, जिन जिन के लिए शहाबुद्दीन ने काम किया था उस समय पर, वो तमाम समाज के लोग जो है एक साथ खड़े नजर आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि इस सीट पर आरजेडी की ये जो नज़रअंदाज करने वाली नीति थी हीना शहाब को लेकर, ये उनको भारी पड़ने वाली है। और ठीक इस तरीके का मामला जो है आपको पूर्णिया सीट पर भी देखने को मिलेगा, काराकाट सीट भी है इस तरीके की। तो ये दो चार ऐसी सीटें हैं बिहार में जो एनडीए को भी बड़ा झटका देने वाली है और आरजेडी खेमे को भी देने वाली है, यानी कि इंडिया गठबंधन को। तो मुझे लगता है कि इस बार का जो चुनाव है नतीजों के रूप में अगर देखा जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है। और कई ऐसी सीटें हैं जहां पर निर्दलीय प्रत्याशी जो है वो पूरी तरीके से अपना दमखम दिखाते हुए नजर आ रहे हैं और उनकी जीत के जो परसेंटेज है वो भी आप कह सकते हैं कि ज़्यादा नजर आते हैं। ये सीट सीवान की भी है, पूर्णिया की भी है, काराकाट की भी है। तो मुझे लगता है कि ये जो है सीवान वाली सीट पर हीना शहाब इस वक्त जो है बेहतर जो है स्थिति में उनकी जीत की जो संभावनाएं हैं वो ज़्यादा नजर आती हैं।
बेहतर स्थिति में हीना शाहब सीवान संसदीय क्षेत्र में निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर नजर आ रही हैं और यहां जीत की प्रबल संभावनाएं भी उनकी हैं। एक और जहां पूर्णिया में मतदान हो चुका है, पप्पू यादव के समर्थन में बड़ी संख्या में जनता ने अपना मत डाला, मतदाता उतर करके आए, कितने आए ये तो आगामी 4 जून बता देगी, लेकिन जिस तरीके से अब सीवान में भी हीना शाहब राजद का खेल बिगाड़ती नजर आ रही है, तो काराकाट की स्थिति भी कुछ ऐसी ही नजर आ रही है। अब देखना होगा यहां पर कि मुख्य रूप से इन संसदीय क्षेत्रों में जहां निर्दलीय उम्मीदवार उतरे हैं, क्या ये एनडीए और इंडिया दोनों का खेल बिगाड़ पाएंगे या फिर जनता इनका ही खेल बिगाड़ देगी? क्या कुछ इस पर आपकी राय है? कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS।